जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पे, जिसका नाम है CG Resettlement, Ex-Servicemen भाइयों का सेकंड इनिंग पार्टनर। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Exservicemen भाइयों के लिए नई Government Job के बारे में। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, Electricity Department Goa की तरफ से नई वैकेंसी निकल के आ रही है। ये वैकेंसी लाइन हेल्पर पोस्ट के लिए है दोस्तों। इस वैकेंसी की सारी डिटेल्स आपको हमारे एंड्रॉयड ऐप पे मिल जाएगी, जिसका नाम है CG Resettlement. ये ऐप सिर्फ Exservicemen भाइयों के लिए ही बना है, जिसमें Exservicemen को डेली जॉब्स एंड न्यूज़ की अपडेट्स मिलती रहेंगी। तो आज ही गूगल प्ले स्टोर से या नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड करें CG Resettlement ऐप। तो चलिए आगे बढ़ते हैं जॉब इन्फॉर्मेशन की तरफ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जॉब इन्फॉर्मेशन सेक्शन में, ये जो जॉब है दोस्तों, ये गवर्नमेंट सेक्टर की जॉब है और इस जॉब के लिए आपको लेवल वन की सैलरी दी जाएगी। और ये जॉब दोस्तों Goa राज्य के लिए है। यहाँ पे Electricity Department की तरफ से टोटल 255 वैकेंसीज निकाली गई है, जिसमें से 12 वैकेंसीज Exservicemen के लिए रिजर्व रखी गई है। और एज लिमिट की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो मैक्सिमम एज 45 इयर्स रखा गया है Exservicemen भाइयों के लिए। और दोस्तों, इस जॉब के लिए अगर आपको अप्लाई करना है तो इस जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट 4 जुलाई 2022 रखी गई है और इसके लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पे क्वालिफिकेशन में बताया गया है कि आपके पास 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए कंस्ट्रक्शन ऑफ, अ, इलेक्ट्रिकल लाइंस में, और आपको कोंकणी और मराठी लैंग्वेज का नॉलेज होना ज़रूरी है। और दोस्तों, इस जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी Exservicemen को पे नहीं करनी पड़ेगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन की तरफ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन में आपका जो सिलेक्शन होने वाला है यहाँ पे दोस्तों, ये, अ, स्किल टेस्ट, एप्टीट्यूड टेस्ट और रिटन टेस्ट के बेस पे होगा। इसमें एग्जामिनेशन में जो रिटन टेस्ट है दोस्तों, ये 100 मार्क्स की होने वाली है और इसके लिए 40% क्वालिफाइंग मार्क्स होंगे। उसी के साथ दोस्तों, अगर आपको इस जॉब के बारे में और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप यहाँ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो। हमने जॉब डिस्क्रिप्शन सेक्शन में ऑफिशियल नोटिफिकेशन की लिंक दी हुई है, तो नोटिफिकेशन डाउनलोड करके ध्यान से पढ़ लीजिए, उसके बाद ही इस जॉब के लिए अप्लाई कीजिए। साथ ही दोस्तों, हमने यहाँ पे अप्लाई की लिंक भी दी है। अगर आपको इस जॉब के लिए अप्लाई करना है तो इस अप्लाई लिंक के माध्यम से पहले आपको रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना होगा, उसके बाद आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों, ऐसी कई जॉब्स के बारे में रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए हमारा एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, ताकि आपको Exservicemen से जुड़ी सारी जॉब और न्यूज़ की अपडेट्स रेगुलर बेसिस पे मिलती रहे। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।